Tupperware going to collapse. 2023 का साल यूएस और उसकी कंपनीज के लिए अच्छा नहीं जा रहा है। यूएस की दो बड़ी बैंक डूबने के बाद तीसरी बैंक को भी बचाने के लिए उसे मर्ज करना पड़ा है। साथ ही कई सारे स्टार्टअप को भी इस क्राइसिस का सामना करना पड़ रहा है। अब ये तो हो गई यूएस की कई सारी कंपनीज की बात। अब बात करते हैं Tupperware के बारे में। 77 ईयर से चल रही ये कंपनी लगातार लॉस के चलते बंद होने की कगार पर आ गई है। 12 अप्रैल को कंपनी के स्टॉक प्राइस 49% का ड्रॉप देखने को मिला है। शेयर प्राइस 1.2 डॉलर ही रह गया है, जो इससे पहले 2.5 डॉलर के लगभग हुआ करता था। इकोनॉमिक्स टाइम्स और याहू की बात माने तो कंपनी लगातार नुकसान देख रही थी। कंपनी के ही इन्वेस्टर ने इसके ऊपर लॉ सूट फाइल कर रखा है। अब बात करते हैं कंपनी में चल रही दिक्कतों को। सबसे पहली दिक्कत आती है इनकी कैश क्रंच और हैवी डेट से लेकर। इकोनॉमिक्स टाइम्स की माने तो कंपनी 2022 दिसंबर तक इनका जो टोटल लोन है वो 704 मिलियन डॉलर हो चुका था और बैंक ऑफ अमेरिका की तरफ से बढ़ाई गई रेपो रेट या यूं कहें ब्याज दर जो कि बैंक लोगों या कंपनियों से लेती है वो हो चुकी है 5.1%, जो कि 2020 के अंदर मात्र 0.8% ही थी। अब आप में से कई सारे लोग सोच रहे होंगे कि इंडिया की भी तो रेपो रेट 6.5% है, तो यहाँ पर तो कंपनियां नहीं डूब रही है। भैया डॉलर और रुपए में तकरीबन 9 रुपए का फर्क है। बढ़ती रेपो रेट के साथ कंपनी के लिए लिए गए लोन का भी अमाउंट लगातार बढ़ता जा रहा है और शेयर प्राइस की बात करें तो वो ऑल टाइम लो पर है। कंपनी के इन्वेस्टर का कहना है कि Tupperware के फाइनेंशियल रिपोर्ट में हेराफेरी की गई है, जो कि रिपोर्ट कंपनी क्लेम करती है वो सही नहीं है। भारी कंपटीशन का भी इस कंपनी को सामना करना पड़ रहा है। कई सारी ऐसी कंपनीज मार्केट में हैं जो कि इस पर सीधा वार कर रही है। कंपनी के बढ़ते खर्चे कंपनी के रेवेन्यू से ज़्यादा है। अगर एबिटा की बात की जाए तो वो माइनस फोर्टीन पॉइंट टू मिलियन डॉलर है। सीधी भाषा में बात करें तो इनका नुकसान जो है वो 14.2 मिलियन डॉलर का है। वहीं एबिटा की प्रॉपर बात करें तो 3 सालों से लगातार लॉस में है। 70 से भी ज़्यादा कंट्रीज में ये काम करते हैं जो कि सभी देशों में प्रॉफिटेबल नहीं है। अमेरिका और कई सारे देशों में मंदी का दौर भी चल रहा है। कोरोना पेंडेमिक और रशिया यूक्रेन का वॉर का असर भी इस पर हुआ है। अब थोड़े फाइनेंस टर्म्स की बात करते हैं। जो लोग फाइनेंस की पढ़ाई की है या फिर शेयर मार्केट में काम करते हैं वो लोग आसानी से समझ जाएंगे। बाकी हम इतनी सरलता से आपको समझाएंगे कि आप पूरा मैटर समझ जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं profit की। फाइनेंशियल ईयर 22-23 के अंदर कंपनी का जो पूरा profit सेल था वो 1306 मिलियन डॉलर था, जिसमें से सभी खर्चे निकालने के बाद कंपनी के पास कुछ भी नहीं बचता है। उल्टा 14 मिलियन डॉलर उनको जेब से देने पड़ते हैं। वही कंपनी की डेट एंड इक्विटी रेशियो की बात करें तो 2022 में 1.14 बिलियन डॉलर इनका डेट था और इक्विटी की बात करें तो 0.19 बिलियन डॉलर, और वहीं इनकी डेट एंड इक्विटी रेशियो की बात करें तो वो माइनस सिक्स पॉइंट जीरो एट परसेंट हो चुका है। इसमें से कंपनी ने अपना कुछ कर्ज तो चुकाया है और अब जो पीछे अमाउंट बचता है वो है 705 million dollar. Cash in hand की बात करें तो कंपनी के पास 150 मिलियन डॉलर ही है, जो कि उसके ऑपरेशन चलाने के लिए भी काफी नहीं है। वहीं सेल की बात करें 2003 में यूके के अंदर इन्होंने 1500 लोगों को काम से निकाल दिया और ऑपरेशन भी बंद कर दिया। साथ ही उस समय उनकी सेल थी वो 1100 मिलियन डॉलर की थी, लेकिन सबसे बड़ी ग्रोथ इन्हें 2008 से लेकर 2018 तक देखने को मिली है।
इसी समय इन्होंने कई सारी कंट्रीज में अपनी फ्रेंचाइजी खोली, लेकिन लेकिन 2018 के बाद हर साल इन्हें 14 से 20 परसेंट का लॉस सेल में देखने को मिल रहा है। इसी बीच कंपनी को अपनी हिस्सेदारी बेचकर पैसा इकट्ठा करना पड़ा, लेकिन घाटा रुका नहीं और अब तो हालत और भी ज्यादा खराब हो चुकी है। अब कंपनी की फाइनेंस की हालत और प्रॉब्लम तो आप समझ गए। अब बात करते हैं कि आगे कंपनी क्या करने वाली है। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज ने Tupperware को पिछले हफ्ते नॉन कंपाइलेशन नोटिस देते हुए कहा कि आपकी एनुअल रिपोर्ट के अंदर गड़बड़ी है। इन्वेस्टर ने टेपर के सीईओ को कर्ज चुकाने से लेकर बातचीत करने के लिए भी बुलाया, जिसके अंदर कैशन बेंडर भी शामिल होंगे। कैशन बेंडर एक अच्छे खासे फाइनेंशियल एक्सपर्ट माने जाते हैं। कंपनी को टेन के फाइल करने के लिए 30 दिन का समय दिया गया है। टेन के का मतलब होता है कंपनी की एनुअल प्रॉफिट एंड लॉस और अदर खर्चों की रिपोर्ट। बेंडर ने बताया कि कंपनी की अभी की हालत को देखते हुए लगता है कि कर्जा चुकाने के कोई आसार नहीं है और कंपनी को आगे ऑपरेशन चलाना है तो इस क्वार्टर में ही उन्हें 35.2 मिलियन डॉलर का घाटा सहन करना पड़ेगा। इसी बीच कंपनी के सीईओ मिगेल फर्नांडिस का भी बयान आया कि हम कंपनी को बचाने का पूरा प्रयास कर रहे हैं, पर पिछले कुछ सालों से हालात सही नहीं है। हमने एक एक्सपर्ट को भी हायर किया है जो हमें आने वाले टाइम में गाइड करेगा, हम किस तरह अपने एसेट को मोनेटाइज कर सकते हैं, वह बचे कुचे पैसों से कैसे काम चला सकते हैं। अभी इमरजेंसी फंड की व्यवस्था करनी होगी ताकि आने वाले समय में हम काम कर सकें। कंपनी की हालत को देखकर लगता है कि इसका सर्वाइव करना भी काफी मुश्किल होगा। अब इन सब का इंडिया पर क्या फर्क पड़ेगा? 1992 में ये कंपनी इंडिया में आती है और अपना पहला ऑफिस हरियाणा में बनाती है, लेकिन इसका सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस है वो साउथ इंडिया में ही देखने को मिलता है। अब ये काम कैसे करती है? ये कंपनी एमएलएम के रूप में रजिस्टर होती है। अब आप सोच रहे होंगे एमएलएम यानी फ्रॉड, नहीं, ऐसा नहीं है। इस कंपनी ने सिर्फ हाउसवाइफ और लेडीज को ही टारगेट किया था जो मोस्टली घर पर ही रहती थी। वुमन एम्पावरमेंट के नाम पर इसने पहले 15 औरतों को जोड़ा और फिर बाकी का सिस्टम आपको पता ही होगा। एक तीन को लाता है और वो तीन फिर नौ को लाते हैं। इससे जुड़ना भी काफी आसान था, कोई पैसा भी नहीं देना पड़ता था। हर महीने कम से कम साढ़े पांच हजार रुपए के प्लास्टिक के प्रोडक्ट खरीदने पड़ते थे। प्रोडक्ट भी ऐसे जो ज्यादातर किचन से रिलेटेड ही होते थे। इनका एम था कि स्टील मार्केट को कैसे भी करके टारगेट किया जाए, पर कई सालों से चल रही परंपरा को यूं ही टक्कर नहीं दी जा सकती थी। तो इन्होंने फिर लालच और बढ़ाया। प्रोडक्ट बेचने पर इन्होंने कमीशन को भी बढ़ाया। महिलाओं को इंटरनेशनल ट्रिप जैसे ऑफर भी दिए गए और बाकायदा कई सारी औरतों को इंटरनेशनल ट्रिप पर भेजा भी गया। इन प्लास्टिक के बर्तनों की कीमत और बर्तनों से भी ज्यादा होती थी, लगभग डबल। इसी से कंपनी अपना प्रॉफिट भी कमाती थी। प्रोडक्ट के साथ ही लाइफ टाइम की गारंटी और बेस्ट क्वालिटी जैसे कई सारे वादे भी किए गए और कहीं ना कहीं ये सफल भी हुए। पर अब हालात जल्द ही बिगड़ने वाले हैं, क्योंकि जो हालात अभी दिख रहे हैं लगता है कि इसे कोई और कंपनी एक्वायर कर लेगी और शायद तक आने वाली कंपनी इस प्रकार के ऑफर ना दे पाए। ये तो जाहिर सी बात है कि कई सारे लोग इससे इफेक्ट होंगे। आने वाले टाइम में भी पता चलेगा कि अब इसमें क्या होने वाला है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी? कुछ अपडेट आते हैं तो आपको हमारे tvbharat24 पर देखने को मिल जाएंगे, पर मिलेंगे तभी जब आप इसे सब्सक्राइब करेंगे।